हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये मेरा हाफ़ के जी का चॉकलेट फ्लेवर का cake है। और इसके लिए ना मुझे सौ ग्राम premix लगा है। मैं प्रिस्टीन कंपनी का यूज़ करती हूँ और मैं चूल्हे पे बेक कर रही हूँ। मुझे है ना इसको बेक करने में पच्चीस मिनट लगा है। वैसे नॉर्मली यह आधे घंटे में होता है, लेकिन क्या हुआ, ये मुझे थोड़ा इमरजेंसी था। रात में मुझे तीन बजे ऑर्डर आया था और ये जो आप देख रहे हैं मुझे करते हुए, ये साढ़े तीन बजे मैं कर रही थी। और ये इतना गर्म था ना कि मैं इसको थ्रेड से कट करी हूँ कि मैं सोची कि अगर छुरी से करूँगी तो ऐसा ना हो वो टूट जाए और इमरजेंसी में और भी दिक्कत आ जाए। वैसे दिक्कत वैसा कुछ नहीं आता है, लेकिन फिर भी मन थोड़ा ख़राब हो जाता है। इसके लिए मैं धागे से ही करी हूँ। और मैं है ना जब इसको बेक करने के लिए रखी थी ना तो थोड़ा सा फ्लेम है ना इसका हाई रख दी थी, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं हाँ नहीं तो आप ज़्यादा कर देंगे तो आपका जल जाएगा अच्छा नहीं बनेगा। और ये जो आप देख रहे हैं ना इससे पहले वो ठंडा ही नहीं था, इसके लिए मैं नहीं डाली हूँ। फिर इसको ना मैं दो मिनट के लिए ना फ्रीजर में रख के आई थी, उसके बाद ये अप्लाई कर रही हूँ, जो शुगर सिरप कर रही हूँ। आप भी अगर कभी ऐसा रहे कट कर देना, अगर ठंडा ना हो, इमरजेंसी रहना तो आप दो मिनट के लिए फ्रीजर में डालेंगे ना तो ये ठंडा हो जाता है। और कस्टमर को काफ़ी चॉकलेटी चाहिए था, इसके लिए मैं स्पॉन्ज के ऊपर भी डाल रही हूँ और whipping cream में भी काफ़ी सारा डाली हूँ मैं। और मुझे है ना इसके लिए 200 ग्राम whipping cream लगा है और डेढ़ सौ ग्राम मुझे dark compound इसमें लगा है। अगर वैसे आप हाफ़ के जी का बनाएंगे ना तो सौ ग्राम dark compound में आपका परफेक्ट है, हाफ़ के जी का तैयार हो जाएगा। लेकिन इनको थोड़ा एक्स्ट्रा चॉकलेटी चाहिए था, इसके लिए मैं थोड़ा एक्स्ट्रा ऐड करी हूँ और बीच में चोको चिप्स की लेयर डाली हूँ। ये क्या रहता है ना, खाने में जब बाइट में आता है ना तो काफ़ी अच्छा लगता है। आप भी कभी ट्राई करना अगर नहीं डालते होंगे तो। और ये सोकिंग देख रहे हो आप, मैं अच्छे से ही कर रही हूँ क्योंकि है ना अगर आप सोकिंग अच्छे से नहीं करेंगे ना तो आपका cake है ना मॉइस्ट नहीं रहेगा। अगर तुरंत खाने के हिसाब से तो थोड़ा ठीक रहेगा, लेकिन है ना अगर आप एक दो दिन के लिए रख देंगे ना तो ये काफ़ी ड्राई लगेगा। इसके लिए मैं सोकिंग करती ही करती हूँ, आप भी करके देखिए एक बार, काफ़ी अच्छा लगेगा। और इसके टॉप पर भी मैं गनाश डाली हूँ क्योंकि है ना जितना ही ज़्यादा आप गनाश डालेंगे ना आपका cake उतना ही टेस्टी बनेगा। और ये इसका क्रम कोट करके हो गया है। जब आप ये क्रम कोट कर देंगे ना तो काफ़ी अच्छा रहेगा, इसके क्रम्स बाहर नहीं आते हैं। हम फाइनल फिनिशिंग करते हैं ना इसकी तो काफ़ी अच्छा हमें पड़ता है। तो इसके लिए आप लोग भी ना फाइनल फिनिशिंग के लिए पहले क्रम कोट करें। और मैं पाइपिंग बैग से ही करती हूँ, मुझे ये स्टेप ज़्यादा अच्छा लगता है। आपको अगर डायरेक्ट करना है तो भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये वाला मैं करती हूँ ना, मुझे लगता है कि मेरा थोड़ा जल्दी हो जाता है और बराबर क्रीम लगता है, बार बार लेना नहीं पड़ता है। और ये स्क्रेपर है ना ओ एच पी शीट का है, काफ़ी अच्छा रहता है। अगर आपको नए नए है ना फिनिशिंग देना उतना आसान नहीं पड़ रहा है तो आप ये लेंगे ना तो आपका बहुत फट से हो जाएगा। और जब स्टार्टिंग में हम cake बनाते हैं ना तो यही फिनिशिंग ही दिक्कत करता है और कोई चीज़ दिक्कत नहीं रहता है, फट से आ जाता है। cake बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप एक दिन में भी सीखना चाहेंगे ना, पैसा इन्वेस्ट करेंगे, सामान लाएंगे ना तो आप एक दिन में cake बनाना सीख जाएंगे, लेकिन फिनिशिंग ही देना फट से नहीं आएगा। तो अगर आपको नहीं भी देना आता है तो कोई दिक्कत नहीं, आप है ना शुरू के टाइम पे है ना ऊपर पूरा गनाश से कवर कर देंगे ना तो भी फिनिशिंग आ जाएगी। शुरू में सबको ही फिनिशिंग देना अच्छे से नहीं आता है, करते करते ना हाथ बैठ जाता है ना, फिर अच्छे से होने लगता है।
और ये जो पाइपिंग बैग में आप कलर देख रहे हैं ना, इसमें तीन चार कलर है ना, मैं पाइपिंग बैग में ना तीन चार नोज़ल डाली डिफरेंट डिफरेंट और उसमें है ना तीन चार कलर डाल के मैं रब करके पहले ही रखी थी। आपको मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि एक घंटे में मैं रेडी करी थी। तो जब मैं ये बेक कर रही थी तो पाइपिंग बैग में कलर डाल के रख दी थी, क्रीम विप करके रख दी थी। जितना वाइट क्रीम मुझे चाहिए था वो अलग कर दी थी, जितना क्रीम में मुझे गनाश डालना था उसको मिक्स करी, बेस वगैरह सब ढूंढ के मैं रख के है ना शुगर सिरप बनाई, फिर मैं ये स्टार्ट करी हूँ। इससे क्या हुआ ना, मेरा जल्दी हो गया। अगर मैं बेक करने के टाइम पे कुछ नहीं करती और बाद में करती तो एक घंटे में बिल्कुल भी नहीं होता। तो जब कभी आपके साथ भी ऐसा हो, इमरजेंसी में ऑर्डर आए ना, तो जब आप बेक कर रहे हैं ना तो उसी बीच में आप सारा ही काम कर लें। पहले मैं सोची कि रिकॉर्ड नहीं करती हूँ, रिकॉर्ड करूँगी ना तो और एक्स्ट्रा टाइम चले जाएगा, लेकिन मैं बोली नहीं एक बार करके देखती हूँ, क्या मालूम हो जाए, अगर लेट होगा तो छोड़ दूँगी। तो फिर है ना मेरा टाइम पे हो गया था, इसके हिसाब से मैं रिकॉर्ड कर ली, नहीं तो ये cake है ना मैं रिकॉर्ड ही नहीं करती। मैं पहले ही सारा चीज़ है ना अच्छे से ये कर ली हूँ, फिर मैं cake बनाई ना तो मुझे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हुआ। तो आप भी है ना हर चीज़ ना ध्यान से कर लें। और ये डिफरेंट नोजल्स है ना हर टाइप का फ्लावर्स बनाई हूँ, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और फिर ग्रीन कलर्स का ना मैं पत्ती इसमें बना दी हूँ, इससे इसका लुक काफ़ी इन्हेंस हो गया है। ये सारा जो cake का डिज़ाइन आप देख रहे हैं ना, ये है ना कस्टमर की डिमांड खुद थी कि आप ऐसे टाइप का cake बना कर दो। तो मैंने सेम टू सेम बनाने की भरपूर कोशिश करी हूँ और वैसे ही cake उनको बना कर दी हूँ। अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आएगी तो please like share and subscribe ज़रूर कर देना और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना। और ये नीचे है ना थोड़ा मुझे सादा लग रहा था ना, तो फिर उसके बाद है ना मैं बॉर्डर दे दी हूँ। देखने में ना काफ़ी अच्छा लुक आ रहा था। आप लोग भी देख ही रहे होंगे कि ये रात में मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, उतनी ज़्यादा रोशनी नहीं है। वैसे भी मेरे पास थोड़ा रोशनी की दिक्कत रहती ही है, लेकिन फिर भी इसका लुक इतना सुंदर लग रहा है। ये रहा इसका फाइनल लुक। आप लोग ज़रूर बताना कि आप लोगों को कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.